ड्रेन में सांप होने की जानकारी मिलना बड़ी बात नहीं है। सांप वहां कई वजह से हो सकते हैं। पहला है चूहे, कभी कभी वो ठंडक के लिए जाते हैं क्योंकि ड्रेन पाइप्स ठंडे होते हैं। और तीसरी चीज, हमें इन ड्रेन्स में अक्सर एक सांप मिलता है जो है checkered keelback. उन्हें पानी पसंद है, ड्रेन में मेंढक होते हैं, उन्हें वो पसंद है। ये सांप कोई checkered keelback हो सकता है। कहाँ पर देखा था?
यहाँ इस पाइप के अंदर।
यहीं पर देखा था क्या?
हाँ हाँ, सांप दो घंटे तक यहीं पर था, इसके अंदर।
तो मैं उस जगह पर गया, हम आसपास देखने लगे, मैं एक तरफ, Louise दूसरी तरफ, और उसे वहां से सांप का सिर दिखाई देता है।
मुझे उस सांप की एक झलक दिखाई दी थी और उसे देखते ही मैं समझ गई कि वो एक checkered keelback है।
आसानी से पता चलता है सिर के आकार से और आंख के नीचे मौजूद दो लाइन से।
कीलबैक्स को water snake भी कहा जाता है और ये india में मिलने वाले सबसे आम नॉन venomous snakes में से एक है। ये कई रंगों और पैटर्न में डेवलप हो चुके हैं। कीलबैक्स को चतुराई से अपना बचाव करने के लिए जाना जाता है। डरा हुआ होने पर ये अपना सिर और गर्दन पिचका लेते हैं और शरीर का आगे वाला हिस्सा उठा लेते हैं। ऐसी पोजीशन में इन्हें cobra समझ लिया जाता है। बदकिस्मती से इसे बच्चों ने देख लिया है। आमतौर पर सांपों से लोग डरते हैं, लेकिन ये checkered keelback है तो इससे डरने की जरूरत नहीं है।
सांप को वहां घर जैसा लग रहा था, उसे डर नहीं लग रहा था, वो कंफर्टेबल था, उसे वो जगह पसंद थी, जबकि लोग वहां बहुत डरे हुए थे। Louise, तुम जरा नजर रखना। हाँ, मुझे इसका दूसरा हिस्सा ढूंढना होगा जहां से इसे अलग कर सकूं। तो मैं इस लंबे पाइप से सांप को बाहर निकालने का रास्ता खोजने लगा। अरे यार, गटर में हाथ डालना पड़ेगा। अब क्योंकि ये पाइप बहुत लंबा था, रोड के नीचे जा रहा था, तो मुझे पक्का करना था कि सांप को बिना जोर लगाए बाहर निकाल लूं। पाइप के एग्जिट पर नजर रखने से कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि वो और आगे जाता रहेगा। तो मैंने अब सोचा कि एक सेगमेंट बनाऊं और सांप को पाइप के एक ही हिस्से में रोक दूं। उस होल को बंद कर दो।
हाँ।
नहीं, उसे ब्लॉक नहीं करना। तो तुम उस पत्थर को पकड़ लो वहां।
ठीक है।
तो मैंने वहां काफी गैप छोड़ दिया जहां सांप को देखा था। मैं पाइप के दूसरी ओर जाता हूं और अपने टूल से पाइप को काटने लगता हूं, और जैसे ही मैंने एक हिस्से को काटा,
Ben, तुम पाइप खींच रहे हो, तुम गैप बना रहे हो,
हाँ, तो ध्यान रखो कि सांप इस गैप से बाहर ना आ जाए।
तो तुम इसे पीछे क्यों खींच रहे हो?
पाइप को उठाने के लिए
तो अगर सांप बाहर आए तो क्या करना है?
पकड़ लेना।
एक मिनट सर, पानी लेकर आ रहा हूँ मैं।
हट जाओ हट जाओ। अब पाइप कट गया था तो मैं उस हिस्से को हटा सकता था। तो मैं वहां गया जहां सांप आखिरी बार दिखा था और उस एंट्रेंस को बंद कर दिया। मुझे दो, हट जाओ। अब मैंने पाइप को वहां मौजूद एक स्लैब के नीचे खिसका दिया, फिर पाइप को रोड पर ले आया। अब मुझे बस पाइप को उठाना था, शायद इस तरह सांप बाहर आ जाएगा।
और Ben रोड पर आए और उन्होंने पाइप को उठाया
ए! आ,
और जैसे ही वो कीलबैक पाइप से बाहर आया तो लोगों के बीच हलचल मच गई। वो काफी डरे हुए थे, उनका डर सच साबित हो गया था। उन्होंने सांप को देख लिया था अपनी आंखों से।
पकड़ लिया। ये जहरीले नहीं होते पर अग्रेसिव होते हैं, बहुत काटते हैं। अपने नुकीले दांतों से आपकी स्किन को फाड़ सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी ब्लीडिंग होगी।
काफी गंदगी है। तो सबसे पहले हमने वहां के लोगों से पानी मांगा और Ben ने उस पानी से कीलबैक पर लगी हुई गंदगी को अच्छे से साफ किया, उस पर लगी सारी गंदगी को हटाया। हो गया साफ।
तो मैंने सांप को पानी में डाल दिया। अब सांप का शरीर साफ हो रहा था, पर वो बकेट से बाहर आना चाहता था, बार बार अपना सर बाहर ला रहा था।
देखो, चलो इसकी बॉडी साफ हो गई है।
आमतौर पर ये पीले शेड के होते हैं, ये बिल्कुल ग्रे शेड वाला चेकर्ड कीलबैक है।
हाँ।
देख रही हो
ये कौन सा सांप है?
कितना अग्रेसिव है, देख रही हो कैसे बाल्टी को काट रहा है। अब इसे बैग में डाल लेते हैं।
तो Ben ने कमाल की चीज़ की, उन्होंने कहा कि हम इसकी पूंछ नहीं पकड़ेंगे क्योंकि ऐसा करने पर चेकर्ड कीलबैक काफ़ी अग्रेसिव हो जाते हैं और काटने लगते हैं। तो उन्होंने कहा कि हम सांप को बीच में से पकड़ेंगे ताकि उसे कंफर्टेबल लगे। तो जब Ben ने ऐसा किया तो सांप के हाव भाव बिल्कुल बदल गए, उसका अग्रेशन गायब हो गया और वो Ben के हाथ में बिल्कुल शांत हो गया था।
उस तरफ, उस तरफ जाओ।
दूर हट जाओ।
क्या इस तरफ घुमा दूं इसे?
देख रही हो कैसे सर उठा रहा है?
हम्म।
इसी वजह से कभी कभी लोग इसे एक cobra समझ लेते हैं। अब इसे बैग में जाने दो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पूछ को छो, पूछ को छो। हाँ आराम से, बहुत बढ़िया।
ओह,
अच्छा किया, अब मैं हाथ धो लेता हूँ। पहले मुझे एक हाई फाइव दो।
नहीं,
<laughs>
गंदा पानी। अगर ये जंगल में होता तो कितना खूबसूरत लगता ना। वहाँ एक नदी होती, उसमें चेकर्ड कीलबैक होता, और यहाँ, हाँ, और अभी यहाँ घूम रहे हो सुवेज में, ड्रेन में, कचरे में।
और मैं उस नदी में स्विमिंग करता। हाँ, आओ मुझे हक दो।
बिल्कुल नहीं। पानी मिलेगा थोड़ा सा?
कभी हग नहीं करती क्योंकि मैं हमेशा गंदा रहता हूँ। मुझे लगता था मैं उसे ऐसा ही पसंद हूँ, लेकिन तो ये रेस्क्यू इसलिए नहीं किया गया क्योंकि सांप सीवर में परेशान हो रहा था। उसके पास तो खाना था, वो पानी में बहुत कंफर्टेबल महसूस कर रहा था, लेकिन लोग वहां बहुत डरे हुए थे। और जब मैंने उसे पकड़ लिया तो उन्होंने बार बार मुझे thank you कहा।
<laughs> खुश रहो।
Thank you aunty, ये तो मेरा काम है, thank you. एक आंटी मेरे पास आई और मुझे ब्लेसिंग्स देने लगी। बहुत अच्छा लगा मुझे
हाँ?
Thank you aunty.
<laughs>
<laughs> Thank you.
देखकर। अच्छा लगा कि मेरे यहाँ आने से उन्हें राहत मिली।